Hello good morning दोस्तों, welcome back to new good way. आज दोस्तों 26 सितंबर 2022 और 26 सितंबर 2022 से संबंधित जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं इन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो 26 सितंबर 26 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 26 सितंबर को विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ये दिन है वो दुनिया भर में पर्यावरणीय जो स्वास्थ्य है उसके महत्वपूर्ण कार्यों पर प्रकाश डालने के लिए मनाया जाता है। जो International Federation of Environment Health है, इन्होंने हर साल 26 सितंबर को विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाने की घोषणा वो की थी। और आज की वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram ग्रुप है वहाँ से वीडियो की पीडीएफ है वो प्राप्त कर सकते हैं। और लास्ट में आपको एक Question भी दिया जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Question नंबर वन से। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन है वो जरूर प्रेस करें ताकि Daily के जो वीडियो अपलोड कर रहा हूं मैं उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। Question नंबर वन है कि जल संरक्षण मिशन अमृत सरोवर है, इसके तहत आठ हज़ार चार सौ बासठ जिलों को विकसित करने के बाद कौन सा राज्य है जो भारत में सबसे ऊपर है? तो आंसर दोस्तों ये उत्तर प्रदेश राज्य। जो जल संरक्षण और संचयन है इसके उद्देश्य से भारत सरकार के द्वारा ये शुरू की गई थी। और अमृत जो सरोवर योजना है उसमें उत्तर प्रदेश है वो देश में पहले स्थान पे है। और जो प्रधानमंत्री हैं प्रेजेंट टाइम में भारत के नरेंद्र मोदी, इनके ड्रीम प्रोजेक्ट है अमृत सरोवर। इसके तहत उत्तर प्रदेश में कुल जो आठ हज़ार चार सौ बासठ जिलों का निर्माण है वो किया गया है। अब उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश में ये जो योजना है इसमें अमृत सरोवर योजना का मुख्य उद्देश्य यह है कि भविष्य के लिए पानी का संरक्षण करना। और मिशन अमृत सरोवर के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश दूसरे पर, जम्मू कश्मीर तीसरे और राजस्थान चौथे और तमिलनाडु पांचवें स्थान पे है। और उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी ने दो सौ छप्पन अमृत सरोवर बनाकर प्रदेश में पहला स्थान है वो हासिल किया है, जबकि दो सौ चौवालीस और दो सौ इकतीस जिलों के साथ गोरखपुर और प्रतापगढ़ वो दूसरे और तीसरे स्थान पे है। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है इनके निर्देश पर अलग अलग ग्राम पंचायतों में पंद्रह हजार चार सौ सत्तानवे अमृत सरोवर है वो चिन्हित किए गए हैं, जिनमें से आठ हजार चार सौ बासठ का विकास वो हो चुका है, जो मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर और राजस्थान के सामूहिक रूप से विकसित अमृत सरोवरों की कुल संख्या का लगभग दो गुना है। और उत्तर प्रदेश में कुल एक लाख बीस हजार अमृत सरोवर है वो विकसित किए जाएंगे, जो देश में सर्वाधिक है। और इस रिपोर्ट को देखें तो इसके अनुसार अमृत सरोवर के बड़े पैमाने पर निर्माण से उत्तर प्रदेश में ग्रामीण आबादी के बड़े हिस्से के रोजगार भी वो मिल रहा है और इससे किसानों को सिंचाई की समस्या का समाधान है वो भी हुआ है और उनकी आय में भी वृद्धि है वो हुई है। अब उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य या जनसंख्या के आधार पर देखें तो सबसे बड़ा राज्य और क्षेत्रफल के आधार पर चौथा सबसे बड़ा राज्य है, जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और उत्तर प्रदेश के जो पड़ोसी राज्य हैं जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड राज्य है। और इसकी जो पूर्व की जो सीमा है उत्तर प्रदेश की वो नेपाल देश से भी लगती है। और प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश में टोटल जिले हैं पचहत्तर। और उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है वो है लखनऊ। और उत्तर प्रदेश की स्थापना वो 24 जनवरी 1950 को हुई थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू कि भारतीय नौसेना के द्वारा लॉन्च किए गए दो ड्राइविंग स्पोर्ट वेसल्स वेसल्स है, इनका नाम क्या है? तो आंसर दोस्तों ये निस्तार और निपुण है, वो इनका नाम है। जो भारतीय नौसेना है इनके अध्यक्ष हैं प्रेजेंट टाइम में एडमिरल आर हरिकुमार। इन्होंने भारतीय नौसेना के लिए विशाखापट्टनम में हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा जो दो ड्राइविंग सपोर्ट वेसल है इनको लॉन्च किया है। और लॉन्चिंग समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में नौसेना प्रमुख वो मौजूद रहे थे। और नौसेना वेलनेस एंड वेलफेयर एसोसिएशन है उनकी अध्यक्ष प्रेजेंट टाइम में श्रीमती कला हरि कुमार। इनके द्वारा जहाज़ों को पारंपरिक तरीके से लॉन्च भी किया गया था, जिन्होंने आधिकारिक तौर पर जहाज़ों का नाम है वो आईएनएस निस्तार और आईएनएस निपुण वो रखा है। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री कि चीनी वैज्ञानिकों के द्वारा बनाए गए दुनिया के पहले क्लोन जंगली आर्कटिक भेड़िए हैं, इनका नाम क्या है? तो इसका आंसर दोस्तों ये माया। जो चीन में वैज्ञानिकों ने एक सफलतापूर्वक दुनिया का पहला क्लोन आर्कटिक भेड़िया बनाया है। ये जो आर्कटिक भेड़िया है इसको व्हाइट वुल्फ या पोलर वुल्फ के नाम से भी जाना जाता है। जो बायोटेक्नोलॉजी है इसमें नए प्रयोग करते हुए बीजिंग में जो फर्म स्थित है सिनोजेन बायोटेक्नोलॉजी कंपनी, इनके अंतिम परिणाम परिणाम है वो प्राप्त करने में सफल रही है ये कंपनी। और तकनीकी का ये प्रयोग और जानवर की क्लोनिंग दुर्लभ और लुप्त प्रजातियों के संरक्षण में एक मील का पत्थर है वो भी साबित है वो हो रही है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर कि विश्व बेटी दिवस है यह कब मनाया जाता है? तो आंसर दोस्तों ये 25 सितंबर को मनाया जाता है। जो समानता को बढ़ावा देने और हमारे जीवन में बेटियों की उपस्थिति का जश्न मनाने के लिए हर साल सितंबर के चौथे रविवार को या 25 सितंबर को भारत में बेटी दिवस के रूप में मनाया जाता है। जो बच्चे होते हैं वो भगवान का आशीर्वाद है, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो। और हर रविवार को ये दिन है वो बेटी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आमतौर पर इस दिन पर छुट्टी भी मनाई दी जाती है। और बेटियों और माता पिता को एक साथ जश्न मनाने का दिन है वो माना जाता है। अब सितंबर महीना है तो सितंबर महीने में और इम्पोर्टेंट दिवस है वो मनाए जाते हैं। जैसे एक से लेकर सात सितंबर के बीच में राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया जाता है और दो सितंबर को विश्व नारियल दिवस, तीन सितंबर को गगनचुंबी इमारत दिवस, पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस, पाँच सितंबर को ये अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस, सात सितंबर को ब्राज़ील का स्वतंत्रता दिवस, आठ सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस और आठ सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस और दस सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस और ग्यारह सितंबर तो ग्यारह सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस और चौदह सितंबर को विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस और पंद्रह सितंबर को राष्ट्रीय इंजीनियर या अभियंता दिवस, पंद्रह सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्रता दिवस और सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस, सत्रह सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस और इक्कीस सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और तेईस सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस भाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट Question है, Question नंबर फाइव कि कौन सी राज्य सरकार है जो छात्रों पर बोझ कम करने के लिए स्कूलों में नो बैग डे नियम और सप्ताह में कम से कम एक बार अनिवार्य खेल अवधि शुरू करने के लिए तैयार है? तो आंसर है दोस्तों ये बिहार राज्य। जो बिहार की सरकार है, इन्होंने छात्रों पर बोझ कम करने के लिए स्कूलों में नो बैग डे या एक ऐसा दिन जहाँ पर स्टूडेंट है वो बैग ले जाने की उनको ज़रूरत है वो नहीं पड़ेगी और सप्ताह में कम से कम एक बार अनिवार्य खेल अवधि शुरू करने के लिए भी योजना वो तैयार की जा रही है बिहार राज्य सरकार के द्वारा। अब बिहार तो बिहार भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित एक राज्य है जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और बिहार के जो पड़ोसी राज्य हैं जैसे झारखंड, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश हैं। और बिहार के सॉरी बिहार के उत्तर में नेपाल भी लगता है। और बिहार में जो गंगा नदी है वो सहायक नदियों में से उपजाऊ मैदान में बसी हुई गंगा नदी भी है। अब बिहार तो प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार और राज्यपाल है फागुन चौहान। और बिहार में टोटल कितने जिले हैं? तो बिहार में टोटल अड़तीस जिले हैं, अड़तीस। और बिहार की स्थापना है वो 22 मार्च 1912 को हुई थी और इसको राज्य का दर्जा मिला था 26 जनवरी 1950 को इसको राज्य का दर्जा मिल चुका था। और बिहार की राजधानी है पटना। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स कि पूर्वी भारत में बिहार और उड़ीसा है तो इस उड़ीसा के बाद कौन सा राज्य है वो अपने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए खाद्य सुरक्षा एटलस रखने वाला तीसरा राज्य वो बन गया है, जिसे दिल्ली में स्थित मानव विकास संस्थान है I H D इनके द्वारा तैयार वो किया गया है। तो आंसर दोस्तों झारखंड राज्य, जो।
पूर्वी भारत में बिहार और उड़ीसा राज्य है, तो बिहार और उड़ीसा के अलावा अब झारखंड है वो तीसरा राज्य वो बन चुका है जिसके ग्रामीण क्षेत्रों में खाद्य सुरक्षा एटलस है वो रखने वाला तीसरा राज्य बन चुका है झारखंड राज्य। अब झारखंड तो ये भारत का राज्य है जिसको आप मैप में देख सकते हैं, और झारखंड की राजधानी है रांची। और झारखंड के जो पड़ोसी राज्य है इसकी सीमाएं है वो पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और उड़ीसा को भी छूती है। और झारखंड के जो प्रेजेंट है मुख्यमंत्री हैं वो हैं हेमंत सोरेन और राज्यपाल हैं रमेश बैस। और झारखंड में टोटल जिले हैं चौबीस और झारखंड की राजधानी है रांची। और झारखंड की स्थापना वो पंद्रह नवंबर दो हज़ार को हुई थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन कि किसे सितंबर 2022 में राष्ट्रीय सुशासन केंद्र का महानिदेशक का वो नियुक्त किया गया है? तो आंसर दोस्तों भरत लाल को नियुक्त किया गया है। जो भरत लाल है उनको राष्ट्रीय सुशासन केंद्र जो N C G N sorry N C G G है इनका महानिदेशक के रूप में भरत लाल को नियुक्त किया गया है। जो राष्ट्रीय सुशासन केंद्र है वो भारत सरकार के प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग के तहत एक संस्थान आता है और इसका प्रधान कार्य है या हेडक्वार्टर वो न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट कि रक्षा मंत्रालय ने स्पर्श के तहत किस बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर है वो किए हैं? तो आंसर दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा और H D F C bank के साथ में किए हैं। जो रक्षा मंत्रालय इन्होंने सितंबर के अंत तक जो वेब आधारित प्रणाली है स्पर्श, वेब आधारित एक प्रणाली है, इस पर कुल जो बत्तीस लाख रक्षा पेंशन भोगी है उनमें से सत्रह लाख पेंशन भोगियों को जोड़ने का लक्ष्य वो रखा गया है। और इसके तहत इस समझौते का मुख्य उद्देश्य यह है कि जो पेंशन भोगी है उनको पेंशन प्रशासन प्रणाली है या स्पर्श पहल के तहत देश भर में जो चौदह हजार से भी अधिक सेवा केंद्रों के साथ एक साथ वो जोड़ना है। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन कि उड़ीसा सरकार ने आजीविका और आय वृद्धि योजना के लिए कृषक सहायता के तहत राज्य के किसानों को आठ सौ उनहत्तर करोड़ वितरित किए हैं और उन्हें राज्य में बाढ़ के कारण फसल के होने वाले नुकसान के लिए अतिरिक्त सहायता का आश्वासन भी दिया है। और प्रत्येक किसान के खाते में सीधे कितने रुपए वो ट्रांसफर वो किए गए हैं? तो आंसर दोस्तों दो हजार रुपये ट्रांसफर किए गए। जो उड़ीसा सरकार है इन्होंने राज्य में फसलों की कटाई के अवसर पर किसानों के द्वारा मनाए जाने वाले त्यौहार है उसमें नुआखाई के मौके पर राज्य के किसानों को ये सौगात है वो सौगात ये दी है।
जो इसमें राज्य किसानों को सरकार के द्वारा जो संचालित कालिया योजना, इसके तहत वित्तीय सहायता प्रदान करते हुए इकतालीस लाख छोटे और सीमांत किसानों को पचासी हजार भूमिहीन जो किसान हैं उनके लिए आठ सौ उनहत्तर करोड़ रुपए हैं उसकी राशि वो वितरित की गई है। और कालिया योजना उसके तहत डीबीटी के माध्यम से किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये वो ट्रांसफर किए गए और त्यौहार के मौके पर पैसे मिलने की से किसान भी है वो काफ़ी खुश भी दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट Question है Question नंबर टेन कि ग्रामीण ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना है वो मनरेगा की तर्ज पर शहरी क्षेत्रों में जरूरतमंद परिवारों को सौ दिन का रोजगार प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने एक महत्वाकांक्षी योजना वो शुरू की है? तो आंसर है दोस्तों राजस्थान राज्य सरकार के द्वारा। जो राजस्थान सरकार है इन्होंने शहरी इलाकों में जरूरतमंद परिवार है उनको साल में कम से कम सौ दिनों का रोजगार मुहैया कराने के लिए एक योजना वो शुरू की है। जो राजस्थान के प्रेजेंट है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, इन्होंने जयपुर में इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है इसकी शुरुआत वो की है। और मुख्यमंत्री ने ये उम्मीद भी है वो इस योजना के तहत जताई है कि इस योजना से शहरी क्षेत्र में रहने वाले परिवारों को जीवन व्यापन करने में भी काफ़ी मदद है वो मिलेगी। अब राजस्थान है तो राजस्थान भारत का गणराज्य या क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है, जिसको आप मैप में देख सकते हैं। और इसकी एक सीमा जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो पाकिस्तान से लगती है और ये सीमा है वो एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लंबी है, जिसे रेड क्लिफ के नाम से भी जाना जाता है। और राजस्थान के जो पड़ोसी राज्य हैं जैसे गुजरात है, मध्य प्रदेश है, पंजाब, उत्तर प्रदेश और हरियाणा है। और राजस्थान का जो पुराना नाम था वो था राजपूताना, मतलब राजपूतों का देश। और प्रेजेंट है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, राज्यपाल है कलराज मिश्रा और राजस्थान की राजधानी है जयपुर। और राजस्थान की स्थापना है वो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुई थी और 30 मार्च को राजस्थान स्थापना दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि, कि किस राज्य ने पाक खाड़ी में देश के पहले डुगोंग संरक्षण रिजर्व को अधिसूचित वो किया है? तो इस Question का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और पीछे के वीडियो में भी आपको Question दिया था कि यूएई ने चंद्रमा मिशन पर एक साथ काम करने के लिए किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर वो किए हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चीन के साथ। जो यूएई है उनके मोहम्मद बिन रशीद है स्पेस सेंटर और चाइना नेशनल स्पेस एजेंसी है, इन्होंने यूएई के साथ मिशन पर काम करने के लिए एक समझौता है, उस समझौते पर हस्ताक्षर वो किए गए हैं। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you all of you.